हेलो हेलो हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं संजय dabra आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत करता हूं dabra classes के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि आ, छोटी वीडियो को लेकर आपका बहुत अच्छा रुझान है, आपके बहुत अच्छे कमेंट है, तो प्यारे विद्यार्थियों मैं आ, फिजिक्स को लेकर कुछ छोटी-छोटी वीडियो बना रहा हूं जिससे आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाए। ये पक्की बात है दोस्तों, बहुत लंबी लंबी वीडियो आप नहीं देखते हो, हम बनाकर भी डाल चुके हैं, बारह-बारह घंटे के मैराथन भी आपको हमने डाले हैं, लेकिन उसको आप देखते हो पंद्रह बीस मिनट ही हो। तो हमने प्लान किया है कि हम छोटी-छोटी वीडियो देखें ताकि आपको भी वो चीजें अच्छी लगे। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज की क्लास के अंदर फिजिक्स का ही एक छोटा सा कंसेप्ट मैं आपका क्लियर करूंगा। अगर आ, कोई स्टूडेंट्स है जो रेलवे की तैयारी कर रहा हो तो प्यारे विद्यार्थियों, नवरात्रि पर बहुत बड़ा ऑफर चल रहा है और कंप्लीट साइंस का बैच, जिसमें हम फिजिक्स भी पढ़ा रहे हैं, केमिस्ट्री भी पढ़ा रहे हैं, बायोलॉजी भी है, टेस्ट पेपर भी है, फीस एक सौ निन्यानवे रुपए। जी हाँ, इस पूरे बैच की फीस ही एक सौ निन्यानवे रुपए और वैलिडिटी देख लीजिए भाई, पूरा एक साल की वैलिडिटी के साथ ये कोर्स आप ले सकते हो। इसके लिए आपको प्ले स्टोर से dabra classes Jaipur application download करना है। dabra classes Jaipur application, ये मोबाइल नंबर है, अगर कोई भी दिक्कत है तो आप मोबाइल नंबर से संपर्क कर सकते हो। दोस्तों, फिजिक्स का हाथ से लिखा हुआ बुक भी हमारे आ, मार्केट में है। आप अगर आ, साइंस के हाथ से लिखे हुए नोट्स मंगाना चाहते हो तो आप दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो। बिल्कुल हाथ से लिखे हुए, डिटो पूरी किताब हाथ से लिखी हुई है, तो आप इस बुक को मंगा सकते हो। चलिए अब बात करते हैं आज के टॉपिक की। दोस्तों, आज की क्लास में हम एक छोटा सा कंसेप्ट क्लियर कर देते हैं। आ, कुछ स्टूडेंट्सों को प्रतिबिंब कहां बनेंगे, कैसे बनेंगे, इसको लेकर थोड़ी सी दिक्कत आती है। मैं आज का ये पंद्रह मिनट की क्लास के अंदर ये पूरा क्लियर कर दूंगा कि प्रतिबिंब कहां बनेंगे, कैसा बनेगा, कभी गलती नहीं होगा। दोस्तों प्लीज ध्यान से सुनना। एक मेरे पास में होता है समतल दर्पण, नंबर एक बात मेरे प्यारे प्यारे विद्यार्थियों, समतल दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ एकदम सीधा होता है। जी हां, इसका परावर्तक पृष्ठ एकदम सीधा होता है। ये तो पॉलिश कर रखी है भाइयों, पीछे से पॉलिश कर रखी है। ये पॉलिश जो है ये सिल्वर नाइट्रेट की पॉलिश कर रखी है। दोस्तों ये हमारा समतल दर्पण है। एक हमारा होगा अवतल दर्पण और एक हमारा होगा उत्तल दर्पण। ये हमारा अवतल दर्पण है अवतल दर्पण का दूसरा नाम बता चुका हूं, इसका दूसरा नाम है अभिसारी दर्पण, क्योंकि ये प्रकाश की किरणों को एक बिंदु पर मिलाता है। दोस्तों ये वाला है उत्तल दर्पण और ये प्रकाश की किरणों को फैलाता है, इसलिए इसका नाम अपसारी दर्पण रख दिया है। दोस्तों एक छोटी सी बात मैं यहां पर नोट करा रहा हूं, दर्पण जो है परावर्तन की घटना पे काम करते हैं। तीन प्रकार के दर्पण हम मेनली यहां पढ़ रहे हैं और दर्पण जो है प्रकाश के परावर्तन के नियम पर काम करते हैं, उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा, चाहे वो समतल दर्पण हो, चाहे अवतल दर्पण हो, चाहे उत्तल दर्पण हो। प्यारे विद्यार्थियों, तीनों दर्पणों के ऊपर परावर्तन के नियम लागू होते हैं। परावर्तन के नियम सुना होगा, आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक तल में होने चाहिए। और आपतन कोण का जो मान है वो परावर्तन कोण के मान के क्या रहता है, बराबर रहता है। मेनली दो नियम वहां हम पढ़ते हैं, तो वो ही परावर्तन के नियम यहां पर लागू होते हैं। अब बात हो रही है प्रतिबिंबों की। दोस्तों सबसे पहली बात यह है कि समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनते हैं दोस्तों, समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनते हैं वो प्रतिबिंब होंगे आभासी, सीधा और हमेशा वस्तु के समान। दोस्तों मैं जो कंसेप्ट आपको सिखाने जा रहा हूं बड़े ध्यान से सुनना दोस्तों, कुछ ना कुछ नई चीज जरूर मिलेगी। दोस्तों समतल दर्पण जैसा कि अपने घरों के अंदर हम काम में लेते हैं नॉर्मली चेहरा देखने के लिए, समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो प्रतिबिंब आभासी होगा। गुरुजी आभासी प्रतिबिंब कैसा होता है? एक ऐसा प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सके, एक ऐसा प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, ऐसा प्रतिबिंब होता है आभासी। पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, ये क्या मतलब है? पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, इसका क्या मतलब है? तो अब तक क्या कर रहे थे भैया आप? <laughs> अब तक आप क्या कर रहे थे? अब तो आप बड़े हो गए, आज तक आपने ये बात टीचरों से क्यों नहीं पूछी? परिभाषा तो पढ़िए गुरुजी कि ऐसा प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता वो आभासी प्रतिबिंब कहलाता है, और आभासी प्रतिबिंब हमेशा सीधा बनेगा। दोस्तों ये दोनों खास मित्र है, इनको कभी अलग-अलग मत करना। आभासी प्रतिबिंब, बहुत सारे उत्तर आपको इसी से पकड़ लेने हैं, आभासी के साथ सीधा रहेगा। ये दोनों है ना मियां बीबी है भाई, ये इनको अलग मत करना, बहुत बड़ा प्यार है इनके बीच में, आपके जैसा प्यार नहीं है, आज कहीं हूं कल कहीं हूं, नहीं नहीं, ये छोड़ के नहीं जा सकती। अगर ये छोड़ के चली गई ना तो फिजिक्स ही छोड़ के चली जाएगी आपको, तो ध्यान रखना आभासी के साथ हमेशा क्या चलता है, सीधा चलता है। दोस्तों इस कहानी को और आगे हम क्लियर करेंगे, अभी बात को पकड़ लीजिए।
समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनेगा वो आभासी होगा, सीधा होगा और हमेशा वस्तु के समान होगा। ये बड़ी मजेदार बात है दोस्तों, ये बात को क्लियर कर लो। ये जो हमेशा शब्द है ना, बड़ा काम का है। हमेशा का मतलब है कि समतल दर्पण के सामने आप वस्तु को कहीं भी रखो, जितनी हाइट वस्तु की है उतना ही बड़ा प्रतिबिंब बनेगा। मतलब अगर वस्तु एक सेंटीमीटर की है तो प्रतिबिंब भी एक सेंटीमीटर का बनेगा। अगर वस्तु दो सेंटीमीटर की है तो प्रतिबिंब भी दो सेंटीमीटर का बनेगा। अगर वस्तु चार सेंटीमीटर की है तो प्रतिबिंब भी चार सेंटीमीटर का बनेगा। जी हां, हमेशा हमेशा शब्द का मतलब है कि हर कंडीशन में जो प्रतिबिंब है वो वस्तु के क्या बनता है, समान बनता है। एक शब्द और यहां पर मैं ऐड कर देता हूं दोस्तों, समतल दर्पण में हमको एक चीज देखने को मिलती है, वो है पार्श्वीय परिवर्तन। जी हां, ये शब्द हमको देखने को मिलेगा, लेटरल चेंजेज। पार्श्वीय परिवर्तन का मतलब क्या होता है गुरुजी? ये शब्द आ चुका है परीक्षा के अंदर। समतल दर्पण में हमको लेटरल चेंजेस देखने को मिलता है, पार्श्वीय परिवर्तन देखने को मिलता है। इसका मतलब ये होता है दोस्तों, अगर आपने इसके सामने के को रख दिया तो इसकी भुजा बदल जाएगी भाई, भुजा बदल जाती है दोस्तों, इसकी भुजा बदल जाती है भैया, भुजा बदल जाती है। जैसे हम समतल दर्पण के सामने दायां हाथ खड़ा करते हैं ना, कांच में देखना आपको बायां हाथ दिखेगा, यही है लेटरल चेंजेज। इसीलिए तो एंबुलेंस में शब्दों को ऐसे लिखा जाता है, एंबुलेंस में शब्दों को ऐसा लिखा जाता है पार्श्वीय परिवर्तन में, ताकि वो आपको सीधा दिखे, आपको सीधा दिखते हैं वो, वो इस तरह से लिखे जाते हैं पार्श्वीय परिवर्तन में, ताकि वो आपको अपने जो गाड़ी वाहनों के साइड में जो लगे रहते हैं उनमें सीधे दिखाई दे, वो अक्सर अभी चर्चा करेंगे। तो ये समतल दर्पण की कहानी है। समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनेगा वो आभासी बनेगा, सीधा बनेगा, हमेशा वस्तु के समान बनेगा और पार्श्वीय परिवर्तन दिखाई देंगे। चार क्वेश्चन एक्यूरेट अपनी पॉकेट में जमा कर लीजिए। और पांचवा क्वेश्चन ये है दोस्तों कि इसकी जो आवर्धन क्षमता है ना, वो हमेशा एक प्राप्त होती है। जी हां, समतल दर्पण में बिंब, ये क्लियर कर लो भाइयों, पढ़ा चुका हूं, अब तो सीख गए होंगे। समतल दर्पण की आवर्धन क्षमता हमेशा प्लस एक होगी, प्लस एक होगी, प्लस एक होगी। इसका मतलब गुरुजी समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनेगा वो आभासी बनेगा, सीधा बनेगा, प्लस एक लिख देता हूं, पूरा लिख देता हूं, आवर्धन क्षमता प्लस एक होगी। इसका मतलब है, प्लस का मतलब है आभासी और सीधा, और एक का मतलब है कि बिंब और प्रतिबिंब दोनों बराबर होंगे। एक का मतलब है कि बिंब और प्रतिबिंब दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। बहुत कुछ सीख चुके हो तो भैया एक शब्द और ऐड कर लो, समतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो अनंत होती है।
समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है? अनंत होती है। जी हां, फिक्स है, याद कर लो। आते हैं अवतल दर्पण में। मेरे प्यारे प्यारे विद्यार्थियों, आपको जानकारी है या नहीं है, अवतल दर्पण में पता है क्या, कुल छह स्थिति बनती है दोस्तों। ये मेरे विद्यार्थी बहुत अच्छे से समझते हैं। अवतल दर्पण में कुल छह स्थिति बनती है दोस्तों। अवतल दर्पण में कुल छह स्थिति बनती है दोस्तों। पांच स्थितियों में जो प्रतिबिंब बनता है, पांच स्थितियों में जो प्रतिबिंब बनता है वो वास्तविक और उल्टा बनता है, वास्तविक और उल्टा बनता है, वास्तविक बनता है, उल्टा बनता है, वास्तविक और उल्टा बनता है। दोस्तों स्थिति नंबर छह में, स्थिति नंबर छह में जो प्रतिबिंब बनता है वो आभासी और सीधा बनता है, आभासी बनता है, सीधा बनता है और बड़ा बनता है, आभासी बनता है, सीधा बनता है और बड़ा बनता है। जी हां, आभासी होगा, सीधा होगा और बड़ा होगा। क्लियर कर लो। अवतल दर्पण में अगर कभी उत्तर आता है ना तो हम डायरेक्ट ही ऐसे दे देते हैं कि भाई वास्तविक और उल्टा बनता है। जी हां, अगर कभी डायरेक्ट उत्तर आए ना कि भाई अवतल दर्पण में प्रतिबिंब कैसा बनता है तो बोलना वास्तविक और उल्टा बनता है। लेकिन भैया अपवाद भी है, हमेशा नहीं। अगर कोई ये शब्द पकड़ ले, भैया परीक्षा इसका नाम, प्लीज मेरी बात को समझना, अगर कोई ये कह दे कि अवतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो हमेशा वास्तविक और उल्टा बनता है, नहीं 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 नहीं, हमेशा शब्द यूज मत करना यहां पर, क्योंकि यहां पे अपवाद भी है। एक जगह पर प्रतिबिंब आभासी सीधा बनता है, इसलिए आप ये बोल सकते हो कि अवतल दर्पण ढीला होके, ढीला होकर बोलना, ऐसे मत बोलना हमेशा वास्तविक और उल्टा, नहीं नहीं, मामला गलत हो जाएगा। तो धीरे बोलना कि अवतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो वास्तविक और उल्टा बनता है। और जो दमदार व्यक्ति है वो ये भी कह सकते हैं कि भाई अवतल दर्पण में एक अपवाद भी आता है जहां पे प्रतिबिंब आभासी बनता है, सीधा बनता है और बड़ा बनता है। और ये आपको पता होगा जब वस्तु फोकस और पोल के बीच में रखी होती है। जी हां मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इसी को बोलता हूं मैं स्थिति नंबर छह। जब वस्तु फोकस और पोल के बीच में होती है तो उसका प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है, दर्पण के पीछे बनता है दोस्तों। जो आभासी होता है, सीधा होता है, वस्तु से बड़ा होता है। ये हुई कंसेप्ट नंबर अवतल दर्पण के प्रतिबिंब की बात। अब आता है आपका उत्तल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है। भैया यहां पर कोई अपवाद नहीं है दोस्तों, यहां पर कोई अपवाद नहीं है। मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि उत्तल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है, उत्तल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो आभासी बनता है। जी हां, आभासी बनता है, सीधा बनता है और हमेशा लिख दिया, देखो लिख दिया हमेशा, हमेशा वस्तु से छोटा बनता है, हमेशा वस्तु से छोटा बनता है, हमेशा वस्तु से छोटा बनता है। भाई छोटे छोटे शब्दों से बड़ी बड़ी मछलियां पकड़ी जाती है, समझना मेरी बात को, मैं क्या कहना चाह रहा हूं।
उत्तल दर्पण दोस्तों, उत्तल दर्पण में कुल दो स्थिति बनती है। उत्तल दर्पण में कुल दो स्थिति बनती है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। यहां पर छह स्थिति बनती है, यहां दो स्थिति बनती है और कोई अपवाद नहीं है। दोनों स्थितियों में जो प्रतिबिंब बनता है वो आभासी बनता है, सीधा बनता है और हमेशा वस्तु से छोटा बनता है। मतलब इसका यह हुआ कि इसकी आवर्धन क्षमता हमेशा प्लस में होगी और एक से कम होगी। जी हां, इस शब्द को समझ लीजिए यार, क्या बोल दिया मैंने। यहां पर जो आवर्धन क्षमता का मान होगा वो हमेशा प्लस एक से कम होगा, प्लस एक से कम होगा। प्लस का मतलब आभासी और सीधा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट करना है। हर दिन आपका कमेंट पढ़ता हूं मैं, आपका कमेंट पढ़ता हूं और आप ये भी बताना कि आप किस स्टेट से हो और किस जिले से हो, और प्लीज आप कमेंट जरूर करना, क्योंकि अगली वीडियो के लिए मैं जब ही तैयार होता हूं जब आपका कमेंट पढ़ लेता हूं। तो आपका मुझे लाइक चाहिए और अगर आपकी मेरी वीडियो, मेरी मेहनत अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को आप शेयर करना। आप नहीं मानोगे दोस्तों ये वीडियो कब बन रही है, ये वीडियो देखो इतनी रात को बनती है आपके लिए, टाइम नहीं दिखा रहा है, नहीं तो मैं आपको बताऊं ये रात को साढ़े बारह बजे वीडियो आपके लिए तैयार करता हूं दोस्तों। ये वास्तविकता है, बाकी आपकी मर्जी है। देखो आ जाएगा टाइम भी आ जाएगा अभी बोर्ड का टाइम, देखो ऊपर देखना, ये आ रहा, देखो क्या बात करते हो आप। दस तारीख पांचवा महीना 2024, बारह बज के बत्तीस ए एम आ रहा है, ए एम, आंख फाड़ के देख लो। तो ये है आपके लिए, लोग सो रहे होते हैं और हम आपके लिए दोस्तों मेहनत कर रहे होते हैं, तो इसी के लिए तो और क्या कहते हैं भैया, आपसे कुछ नहीं मांगते हैं, हम आपसे कहते हैं भैया वीडियो को लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो, हमारा खून बढ़ जाता है इससे ना जो। चलिए बहुत अच्छी बात है गुरुजी। अब लास्ट बात यहीं पे क्लियर कर देता हूं दोस्तों, आगे की वीडियो अगले उसमें लेके जाऊंगा। उत्तल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनेगा वो आभासी होगा, सीधा होगा और भैया हमेशा, जी हाँ कोई अपवाद नहीं है, हमेशा वस्तु से छोटा बनेगा। तो चीजों को कंपेयर कर लो, एक चार्ट बना लो चीजों के ऊपर। दावा कर रहा हूं जिस दिन पेपर दे के आओगे ना, खोल के इन्हीं वीडियो को दोबारा बताऊंगा और चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूं कि मेरी इन वीडियो में से क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा। दोस्तों ऐसी चीजें मैं आपको पढ़ा रहा हूं, फालतू की रामायण बंद कर दी, बीच वाली चीजों को हटा दो, काम की चीजें निकाल लो। तो दोस्तों आवर्धन क्षमता का मतलब होता है, फिर रिपीट कर दूं, आवर्धन क्षमता यह बताती है कि प्रतिबिंब कितना गुना बड़ा बन रहा है या कितना गुना छोटा बन रहा है। तो प्लस का मतलब होता है आभासी और सीधा, माइनस का मतलब होता है वास्तविक और उल्टा। और दोस्तों इसका जो आवर्धन क्षमता होगा वो हमेशा एक से क्या होगा, कम होगा। एक से कम का मतलब है कि प्रतिबिंब हमेशा वस्तु से छोटा बनता है, प्रतिबिंब हमेशा वस्तु से छोटा बनता है दोस्तों। चलिए थोड़ा सा पांच मिनट और ले लेता हूं और इनके साथ साथ दोनों लेंसों को भी क्लियर कर देता हूं। दोस्तों आपको ये क्लियर कर दूं, जैसा जैसा अवतल दर्पण में हो रहा है, नोट कर लो, जैसा जैसा अवतल दर्पण में हो रहा है ऐसा ऐसा उत्तल लेंस में जवाब दे देना। जी हां, उत्तल लेंस में इसका जवाब दे देना। जी हां, अवतल दर्पण बराबर उत्तल लेंस। जी हां, अवतल दर्पण बराबर उत्तल लेंस। जी हां, उत्तल लेंस में भी छह स्थिति बनेगी, उत्तल लेंस में भी छह स्थिति बनेगी, उत्तल लेंस में भी छह स्थिति बनेगी। पांच में प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा बनेगा, पांच में प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा बनेगा और छठी स्थिति में आभासी और सीधा बनेगा। उत्तल लेंस भी क्लियर हो चुका है भाई। उत्तल लेंस में कुल कितनी स्थिति बनेगी? छह। पांच स्थितियों में प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा बनेगा और छठी स्थिति में प्रतिबिंब आभासी और सीधा बनेगा। एक वीडियो और बनाऊंगा, मैं बता दूंगा किसके ऊपर आ रही है। जबकि दोस्तों उत्तल दर्पण जो है आगे चलकर अवतल लेंस की तरह आपको काम करता हुआ नजर आएगा। अवतल लेंस, जी हां, अवतल लेंस में वो ही दो स्थिति बनती है, अवतल लेंस में भी दो स्थिति बनती है, कोई अपवाद नहीं है। आभासी बनेगा, सीधा बनेगा और हमेशा वस्तु से छोटा बनेगा दोस्तों। तो क्लियर कर लो, गांठ बांध लो किस चीज के ऊपर कि जैसा जैसा अवतल दर्पण में होता है ऐसा ऐसा उत्तल लेंस में होता है। इसको भी अभिसारी लेंस कहा जाता है, इसको भी अभिसारी लेंस कहा जाता है। फंसना मत, बैक मत जाना। अवतल दर्पण में जैसा जैसा होता है ऐसा ऐसा उत्तल लेंस में होता है, क्योंकि यह भी प्रकाश की किरणों को एक बिंदु पे मिलाता है, यह भी प्रकाश की किरणों को एक बिंदु पर मिलाता है, इसलिए इसका भी नाम अभिसारी, इसका भी नाम अभिसारी। यहां पर भी छह स्थिति, यहां पर भी छह स्थिति, यहां पर भी एक अपवाद, यहां पर भी एक अपवाद। जी हां, उत्तल दर्पण बराबर अवतल लेंस, उत्तल दर्पण बराबर अवतल लेंस। ये भी प्रकाश की किरणों को फैलाता है, ये भी प्रकाश की किरणों को फैलाता है। इसका नाम भी अपसारी तो इसका नाम भी अपसारी, दोनों भाई भाई है, लेकिन एक का नाम दर्पण है, एक का नाम लेंस है। कोई अपवाद नहीं है। इन दोनों में जो प्रतिबिंब बनता है वो आभासी बनता है, सीधा बनता है और हमेशा वस्तु से छोटा बनता है। जी हाँ, चार्ट बनाओ, मजेदार शॉर्ट चार्ट। और दोस्तों बहुत अच्छी ये वीडियो है, मैंने पूरी ताकत से वीडियो बनाई है, चीजों को समझिए और ये चीजें आपको बहुत हेल्प करेगी परीक्षा के अंदर। अगली वीडियो के लिए मैं फिर तैयार हो जाऊंगा, आप बस कमेंट कर देना। और अगर कोई भी आपका मिलने वाला भाई हो तो प्लीज उनको बता देना कि dabra सर का एक बहुत बड़ा ऑफर चल रहा है और ऐसा ऑफर जिंदगी में दोबारा नहीं मिलेगा। दोस्तों मैं मात्र और मात्र एक सौ निन्यानवे रुपए के अंदर आपको कंप्लीट साइंस का बैच प्रोवाइड करा रहा हूं। किसी भी स्टूडेंट को कुछ भी पूछना हो तो ये मेरा नंबर है दोस्तों, ये व्हाट्सएप नंबर है जिस पर आप मैसेज छोड़ देना जो भी कुछ आपकी कंप्लेंट हो। थैंक यू प्यारे विद्यार्थियों, अगली वीडियो में हम फिर मिलते हैं आपसे। भैया वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। Thank you.